PSY511 Lesson 36 Crowding and Density Human Experimental Studies. Interact of density with human behaviors. इसके अंदर फिजियोलॉजिकल रिएक्शंस देखते हैं पहले। इसके ज़रिए हम ये जान सकते हैं कि इंसान इस वक्त स्ट्रेसफुल सिचुएशन में है या परसेप्चुअल स्टेट ऑफ माइंड में है, क्योंकि इंसान जब भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में जाते हैं तो इस इनकी बॉडी में बहुत सी फिजियोलॉजिकल तब्दीलियाँ रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। एक्सपेरिमेंटल Studies में ये जानने की कोशिश की गई कि जब इंसान को पॉपुलेशन डेंसिटी वाले माहौल में रखा जाता है तो क्या तब्दीलियाँ, फिजियोलॉजिकल तब्दीलियाँ वक़ू पज़ीर होती हैं, और क्या पता चलता है कि पता चलता है कि इंसान पॉपुलेशन डेंसिटी में स्ट्रेसफुल स्टेट ऑफ माइंड की तरफ जाते हैं या परसेप्चुअल स्टेट ऑफ माइंड की तरफ जाते हैं। टास्क परफॉर्मेंस, ये भी देखा गया है कि पॉपुलेशन डेंसिटी में लोग जो टास्क करते हैं इन, उन पर क्या असरात होते हैं। इन्हें जो टास्क दिया जाता है इसकी परफॉर्मेंस बेहतर होती है या उसी लेवल पर रहती है या परफॉर्मेंस जो है वो कम हो जाती है। इसके मुतालिक डॉक्टर एट्री ने 1975 में एक स्टडी कंडक्ट की। ऐसे सेल्स में प्रिजनर्स को दिखा, देखा गया जो एक सेल में एक अकेला था और एक सेल में दो थे। इनके ब्लड प्रेशर को मॉनिटर किया गया तो एक सेल में जो दो प्रिजनर रहते थे इनका ब्लड प्रेशर इस प्रिजनर से ज़्यादा था जो सेल में अकेला रहता था। इसके नतीजे में ये पता चला कि फिजियोलॉजिकल रिएक्शंस में तब्दीलियाँ होना शुरू हो जाती हैं जब इंसान क्राउडेड महसूस करे। पॉल मैकन कॉक्स ने 1978 में रिसर्च की जिससे पता चला कि ऐसे इनमेट जो डेंसिटी वाले एरियाज़ में रहते हैं वो ज़्यादा इल-, जो है इलनेस की कंप्लेन करते हैं। Social affective responses by Friedman 1975। Here we will discuss density intensity model. जब हम किसी क्राउडेड जगह पर जाते हैं तो हमारी पहले से मौजूद अफेक्टिव स्टेट है, है वो इंटेंसिफाई हो जाती है। मसलन आपने क्राउड के सामने स्पीच करनी है, आपकी स्टेट पहले से ही एक्साइटमेंट की है तो क्राउड के सामने जाकर ये मज़ीद एक्साइटेड हो जाएगी। अगर आप पहले से ही नर्वस महसूस कर रहे हैं तो क्राउड को देखकर आपकी नर्वसनेस जो है वो मज़ीद बढ़ जाएगी। यहाँ पर कुछ अट्रैक्शन, अल्ट्रुइज्म, अल्ट्रुइज्म कहते हैं कि हेल्पफुल होना, लोगों की Help करना, अग्रेशन, ये टर्म्स हैं कुछ जो कि हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बार बार इनको पढ़ते हैं तो यहाँ पे मैं इनको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। व्यूअर्स, ये था हमारा PSY511 का लेसन नंबर 36। I hope I made it clear. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेसन के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।